ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। मैं Dharmnarayana Vaishnav, assistant professor zoology, Shri Pratap Singh Barot, राजकीय महाविद्यालय शाहपुरा, भीलवाड़ा। आज हम carbohydrate metabolism के बारे में अध्ययन करेंगे। ये BSc second year paper second animal physiology and biochemistry book की थर्ड यूनिट का टॉपिक है। तो इसमें अपन बात करेंगे तो सबसे पहले कि मेटाबॉलिज्म क्या है, उसके बाद कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म के बारे में बात करेंगे और उसके बाद में अपन एक नॉर्मल जानकारी प्राप्त करेंगे किन के बारे में, carbohydrate metabolism क्या होता है। तो शुरुआत करते हैं अपन सबसे पहले मेटाबॉलिज्म या उपापचय क्या है। तो उपापचय शब्द का मतलब होता है परिवर्तन या चेंज। यह शब्द उन सभी रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए उपयोग में लिया जाता है जो जीवों की कोशिकाओं में होती है एवं एंजाइमों से नियंत्रित होती है। यानी कि मेटाबॉलिज्म शब्द जो काम में लिया जाता है वो कहाँ काम में लिया जाता है, जीवों की कोशिकाओं में होने वाली रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए ये काम में लिया जाता है। अब कोशिकाओं में वृद्धि, प्रजनन और इसके अलावा टिश्यू रिपेयर और प्रोडक्शन ऑफ एनर्जी आदि क्रियाएं होती हैं। तो अगर इसको परिभाषित रूप में अगर अपन बात करें कि, कि मेटाबॉलिज्म क्या है, तो chemical reaction involved in maintaining the living stage of cells and the organism, ये इसकी एक शॉर्ट डेफिनेशन हो सकती है। अब अगर इसको अपन हिंदी में बात करें तो कि वह क्रियाएं जिनमें काइनेटिक एनर्जी कोशिकाओं में पोटेंशियल एनर-, पोटेंशियल एनर्जी में परिवर्तित होती है, उस ऐसी अभिक्रियाओं को क्या कहते हैं अपन, उपापचय, या और ऐसी क्रियाओं को क्या कह सकते हैं अपन, मेटाबॉलिज्म। क्या कहते हैं, मेटाबॉलिज्म। ठीक है, अब मेटाबॉलिज्म आपके समझ आ गया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म क्या है। अब मेटाबॉलिज्म दो तरीके से हो सकता है, एक होता है कैटाबॉलिज्म और एक होता है एनाबॉलिज्म, जिसको हिंदी में कैटाबॉलिज्म को कहते हैं अपचय और एनाबॉलिज्म को कहते हैं उपचय। क्या कहते हैं, उपचय। ये आपके बार-बार शब्द आते हैं कैटाबॉलिक रिएक्शन, एनाबॉलिक रिएक्शन, तो आपके समझ में नहीं आता होगा। आज अपन इसके बारे में जो डिस्कस करेंगे आपके बिल्कुल समझ आ जाएगा कि कैटाबॉलिक रिएक्शन क्या होती है, एनाबॉलिक रिएक्शन क्या होती है।
तो सबसे पहले बात करें अपन तो कैटाबॉलिक रिएक्शन। देख, catabolism is the set of metabolic pathway that break down molecules into smaller unit that are either oxidized to release in energy or used in other anabolic reactions. अगर इसको सरल भाषा में अपन समझना चाहें तो अपचय वह क्रियाएं हैं जिनमें जटिल अणुओं को सरल अणुओं में परिवर्तित किया जाता है तथा ऊर्जा का उत्पादन होता है। मॉलिक्यूल्स, स्मॉलर यूनिट, समझ आ रहा होगा, मॉलिक्यूल्स और ऊर्जा का उत्पादन होता है। That's called catabolic reactions. या उदाहरण के लिए अपन बात करें तो कार्बोहाइड्रेट लिपिड के अपचय द्वारा पानी और CO2 में परिवर्तित हो जाना वह ऊर्जा उत्पन्न होना, ये क्या है, एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है। अगर इसको यूं समझे तो श्वसन एक क्या है, कैटाबॉलिक रिएक्शन है। रेस्पिरेशन क्या है, एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है। ठीक है, इसके अलावा ग्लाइकोजन का ग्लाइकोजिनोलाइसिस द्वारा परिवर्तन होना भी क्या है, एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है। ठीक है, दूसरी बात करते हैं अपन एनाबॉलिक रिएक्शन की। जस्ट इसके opposite, smaller unit, unit molecules और इसमें एनर्जी काम में आती है। इसमें एनर्जी का उत्पादन होता है, इसमें एनर्जी काम में आती है। अगर अपन इसको सरल भाषा में समझना चाहें तो उपचय को निर्माण करने की क्रिया या संश्लेषण की क्रिया को कहते हैं। यानी कि एनाबॉलिक रिएक्शन क्या होती है, संश्लेषण, किसी भी चीज़ का सिंथेसिस होना या निर्माण होना, वो क्रिया है क्या कहलाती है, एनाबॉलिक रिएक्शन। अब इसमें इन क्रियाओं में क्या होता है, सरल भोज्य पदार्थों को या सरल मॉलिक्यूल्स को के द्वारा जटिल मॉलिक्यूल्स का निर्माण किया जाता है और इसमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसे फोटोसिंथेसिस द्वारा क्या होता है, CO2 और H2O से ग्लूकोज का निर्माण होता है। ठीक है, इसी तरीके से वसा, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल से किसका निर्माण होता है? ट्राइग्लिसराइड या वसा का निर्माण होता है। ठीक है, तो ये कौन सी रिएक्शन होगी? एनाबॉलिक रिएक्शन। तो अब आपको यहाँ कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक रिएक्शंस के बारे में अच्छे से समझ आ गया होगा। ठीक है, तो इसको सरल भाषा में अपन बात करें तो श्वसन क्या है, अगर साधारण शब्दों में याद रखें, याद रखने के लिए तो श्वसन क्या है, एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है, जबकि प्रकाश संश्लेषण क्या है, एक एनाबॉलिक रिएक्शन है। कैटाबॉलिक रिएक्शन में ऊर्जा का उत्पादन होता है, एनाबॉलिक रिएक्शन में ऊर्जा का यूज होता है। ठीक है, ये तो हो गई इसकी बात। अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं carbohydrate metabolism कि carbohydrate metabolism क्या होता है। अगर अपन बात करें तो प्रोटोप्लाज्म में प्रमुख ऊर्जा का जो सोर्स है वो कौन है? ग्लूकोज होता है। शरीर में आवश्यक ऊर्जा का अधिकतर भाग हमें किससे मिलता है? कार्बोहाइड्रेट से मिलता है। और कार्बोहाइड्रेट का, का क्या होता है? पाचन होता है, और वो क्या है, छोटे-छोटे अणुओं में या सॉरी भोजन में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में होता है, पहले ये ध्यान, पॉलीसेकेराइड रूप में हो सकता है, डाइसेकेराइड और मोनोसेकेराइड रूप में होता है। यानी कार्बोहाइड्रेट जटिल कार्बनिक पदार्थ है जो किन किन से मिलकर बना होता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। और इसी का क्या होता है, मेटाबॉलिज्म या मोटा उपापचयी क्रिया द्वारा इसका सरल अणुओं में विघटन होता है, जिससे क्या होता है, शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, अब कि ये ऊर्जा प्राप्त होती है, ये निम्न प्रकार प्रक्रियाएं प्र, प्र, प्रकार से अपने को शरीर में या ग्लूकोज से ऊर्जा प्राप्त होती है। जैसे ग्लूकोज ऊतकों में क्या होता है कि कैटाबॉलिक रिएक्शन द्वारा ऊर्जा प्रदान करता है। इसके अलावा लीवर और स्केलेटल मसल में ग्लूकोज किसमें संग्रहित हो जाता है, ग्लाइकोजन में संग्रहित हो जाता है। ग्लूकोज वसा में परिवर्तित होकर क्या बनाता है, एक वसा डिपो में संग्रहित हो सकती है। इसके अलावा अब आगे अपन बात करें तो कार्बोहाइड्रेट का केटाबो सॉरी एनाबॉलिक या कार्बोहाइड्रेट के उपचय को निम्नलिखित carbohydrate metabolism को अपन निम्न प्रक्रियाओं द्वारा या निम्न प्रक्रियाओं द्वारा विभाजित कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले बात करते हैं अपन ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लाइकोजेनेसिस नाम से पता चल रहा है, ग्लाइकोजेनेसिस यकृत एवं पेशी कोशिकाओं में ग्लूकोज द्वारा ग्लाइकोजन का संश्लेषण। सिंपल लैंग्वेज में रखना कि ग्लाइकोजन का, ग्लूकोज द्वारा ग्लाइकोजन का संश्लेषण क्या कहलाता है, ग्लाइकोजेनेसिस। दूसरा मेटाबॉलिक रिएक्शन की बात करें तो ग्लाइकोजिनोलाइसिस, यानी कि जो ग्लाइकोजन बना है उसका वापस ग्लूकोज में विघटन, वो क्या कहलाता है, ग्लाइकोजिनोलाइसिस। इनके बारे में अपन आगे विस्तार से चर्चा करेंगे अलग-अलग टॉपिकों में। फिर अगला आता है ग्लाइकोलाइसिस, यानी कि ग्लूकोज का पायरुविक अम्ल में या वायु अवायवीय अवस्था में लैक्टिक अम्ल में विघटन क्या कहलाता है, ग्लाइकोलाइसिस, जिसके बारे में अपन अगली क्लास में विस्तार से बात करेंगे। ये भी क्या है, कार्बोहाइड्रेट की मेटाबॉलिज्म है, या ये कौन सी रिएक्शन है, कैटाबॉलिक रिएक्शन है। इसके अलावा क्रेब साइकिल, क्रेब साइकिल क्या होती है, पायरुविक अम्ल से या पायरुविक एसिड के एक अणु के या पायरुविक अम्ल के ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलीकरण द्वारा एसिटाइल कोएंजाइम व CO2 व का या एसिटाइल कोएंजाइम व CO2 व जल में ऑक्सीकरण, किसका, पायरुविक अम्ल का। इसके अलावा पेंटोज फॉस्फेट पाथवे, ये ग्लूकोज के ऑक्सीकरण का वैकल्पिक पथ है। और अंत में ग्लाइकोनियोजेनेसिस, नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स से ग्लूकोज व ग्लाइकोजन का संश्लेषण। इस तरीके से छह तरीके से अपन किसके बारे में बात करेंगे, carbohydrate metabolism के बारे में। ठीक है, तो आज अपन ने क्या बात करी, केवल नॉर्मल जानकारी प्राप्त करी। क्या है कि carbohydrate metabolism क्या होता है, सबसे पहले मेटाबॉलिज्म क्या होता है, उसके बाद मेटाबॉलिज्म दो तरीके से होता है, एक कैटाबॉलिज्म और एक एनाबॉलिज्म, फिर उसके बाद carbohydrate metabolism. तो carbohydrate metabolism मुख्य रूप से छह तरीके से होता है और इन छह प्रकारों के बारे में अपन विस्तार से आगे अगले वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे कि भाई छह प्रकार से। तो सबसे पहले अपन शुरुआत करेंगे ग्लाइकोलाइसिस से। ठीक है, इस टॉपिक में अपना उद्देश्य था कि आपको कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक रिएक्शंस के बारे में पता चले, उसके बाद carbohydrate metabolism कितने तरीके से हो सकता है उसके बारे में आपको पता चले। आशा करते हैं ये टॉपिक आपको समझ आएगा। धन्यवाद। ठीक है।